तो भाई लोग, फिल्मी जगत की कुछ रिलीज डेट की न्यूज ने बवाल कर दिया और इसलिए मैं लेकर आ गया हूं एक और episode of Yogipedia. Well hello, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। जब से पता चला है कि पुष्पा टू अब 15 अगस्त को रिलीज नहीं हो रही है, मानो उस डेट में फिल्म रिलीज करने की रेस सी लग गई है। पहले जॉन अब्राहम की वेदा तो उस दिन रिलीज होने ही वाली थी, पुष्पा टू के हटते ही Akshay Kumar की खेल खेल में अब उस दिन रिलीज होगी, पर अब उसी दिन पे नई एंट्री हुई है Stree पार्ट टू की। वाह भाई, पुष्पा झुक क्या गया, एक साथ तीन फिल्में उस दिन रिलीज करने पर उतर आई और ये बिजनेस करेंगे भी, लॉन्ग वीकेंड जो है। अगली न्यूज, वैसे 15 अगस्त को ही एक और फिल्म रिलीज होने वाली थी जो अब Postpone होके दिवाली के महीने चली गई है। यस, मैं बात कर रहा हूं Singham Again की, जो कि Postpone हो गई है और रीजन बताया जा रहा है कि फिल्म की कुछ शूटिंग वगैरह अभी भी बाकी है और जल्दबाजी में रिलीज करके वो कोई क्वालिटी में कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहते। अच्छी बात है भाई, क्यों करना है क्वालिटी में कॉम्प्रोमाइज। लेकिन एक मिनट, अर्जुन कपूर और टाइगर श्रॉफ भी है ना कास्ट में। हम्म, क्वालिटी है, छोड़ो, अपन बोलेगा तो विवाद हो जाएगा। वैसे बताया यह भी जा रहा है कि Movie एक नवंबर को रिलीज होने वाली है, यानी लक्ष्मी पूजा के दिन, जहां वो ऑलरेडी क्लैश कर रही है भूल भुलैया तीन के साथ। क्या ही दिमाग लगाया है, छोड़ो। अगली न्यूज, जहां बहुत सारी मूवीज Postpone हो रही है, वही एक फिल्म ऐसी है जो प्रीपोन हो गई है। Yes, junior NTR starrer Devara part one, जो पहले 10 अक्टूबर को रिलीज होने वाली थी, अब रिलीज होगी 27 सितंबर 2024 को। चलो ये तो अच्छी न्यूज है, लेकिन अक्टूबर का स्लॉट जैसे ही Devara ने छोड़ा, वैसे ही उस वीकेंड को बुक कर लिया है आलिया भट्ट स्टारर Jigra ने। भाई ये क्या हो रहा है? कोई प्रीपोन कर रहा है, कोई Postpone कर रहा है, कोई Postpone करके फिर प्रीपोन कर रहा है। खैर, आलिया भट्ट की ये फिल्म पहले 27 सितंबर को रिलीज होने वाली थी, जो अब Postpone होके 11 अक्टूबर को रिलीज होने वाली है, मतलब जब Devara Part 1 रिलीज होने वाली थी। लेकिन एक मिनट भाई साहब, ये तो clear cut swipe of dates है। Devara की Jigra ने ली और Jigra की Devara ने ले ली। I mean dates. वैसे 11 अक्टूबर भी कोई खाली डेट नहीं है। उस दिन ऑलरेडी Rajkumar Rao और, अ, तृप्ति डिमरी स्टारर विकी और विद्या का वो वाला वीडियो और शाहिद कपूर स्टारर देवा का रिलीज भी प्लान्ड है। अगली न्यूज, Akshay Kumar की एक और फिल्म Sarfira की भी रिलीज डेट रिवील हुई है, जो है ट्वेल्थ ऑफ जुलाई 2024, यानी कि नेक्स्ट मंथ ही। पर शायद उस दिन तो Kamal Haasan starrer Indian 2 movie भी रिलीज हो सकती है।
खैर हमें क्या, अगली न्यूज। रिलीज डेट की इन सभी न्यूज में सनी देओल की Border 2 कैसे पीछे रहे, उन्होंने भी लगे हाथों बता दिया कि Border 2 रिलीज होगी 23 जनवरी 2026 को। बहुत टाइम है वैसे, पर इतना सह लेंगे सनी पाजी आपके लिए। गदर 2 के लिए भी 20 साल से ज्यादा वेट किया, Border 2 के लिए भी ऑलरेडी 27 साल वेट कर लिया है, थोड़ा और इंतजार सही। और अब लास्ट में एक बोनस न्यूज फ्रॉम Kalki. धमाकेदार ट्रेलर रिलीज करने के बाद अब बारी है Kalki के तरफ से एक और धमाके की। Kalki का सॉन्ग रिलीज होने वाला है एंड मेकर्स कह रहे हैं this is India's biggest song of the year, जिसका प्रोमो ऑलरेडी रिलीज हो चुका है, जिसमें होंगे Diljit Dosanjh और Prabhas, और इसकी इन्फो खुद Kalki के ऑफिशियल ट्विटर पोस्ट पे मिली है। वैसे भी दिलजीत के सॉन्ग्स तो ऑलरेडी ट्रेंडिंग पर ही चलते रहते हैं, Kalki भी ट्रेंडिंग में ही है, तो इस धमाकेदार सॉन्ग का मुझे तो इंतजार है। बस हो गया रिलीज डेट न्यूज का सिलसिला खत्म, बाकी की खबरें अगले Yogipedia में। तब तक के लिए बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में।